हमने फॉर Loops को देखा था पिछले वीडियो में, काफ़ी मज़ा आया था। फॉर Loops हमने यूज़ किए थे और हमने देखा था किस तरह से एक फॉर लूप चीज़ों को बहुत आसान बना देता है। और फॉर लूप के साथ साथ हम लोगों ने ये देखा था कि किस तरह से मल्टीप्लीकेशन टेबल्स वगैरह को हम प्रिंट कर सकते हैं। अब हम लोग देखेंगे कि सेम चीज़ वाइल लूप में कैसे की जा सकती है और वाइल लूप क्यों बने हैं लैंग्वेज के अंदर, डाले क्यों गए यार Python प्रोग्रामिंग में। हमने वाइल लूप को इंट्रोड्यूस किया Python प्रोग्रामिंग में ताकि प्रोग्रामर का टाइम बचे। कैसे, चलते हैं कंप्यूटर स्क्रीन में और मैं आप लोग को बताता हूँ। सो अब बात करने वाले हैं Python में वाइल लूप की कि किस तरह से वाइल लूप को यूज़ किया जा सकता है। सबसे पहले आप लोगों को बता दूं कि वाइल लूप आप यूज़ करो चाहे फॉर लूप आप यूज़ करो, दोनों से आपका काम हो जाना है, ठीक है। लेकिन वाइल लूप का सिंटेक्स कभी-कभी कुछ केसेस में कन्वीनियंट रहता है हमारे लिए और कभी-कभी फॉर लूप का सिंटेक्स कन्वीनियंट रहता है। फॉर लूप के सिंटेक्स में हम लोगों ने देखा था कि हम फॉर लिखते हैं, आई इन रेंज लिखते हैं, और अगर मान लो मैंने यहाँ पर थ्री लिखा और मैं यहाँ पर प्रिंट आई करूँगा तो सिंपल सी बात यह है कि ज़ीरो, वन और टू मुझे प्रिंट होकर मिल जाएगा, इस आप सबको पता है। अगर यही चीज़ मैं वाइल लूप की सहायता से करूँ तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले एक वेरिएबल बनाऊँगा, फिर मैं लिखूँगा while I is less than three और इसके बाद मैं प्रिंट आई कर दूँगा और उसके बाद आई की वैल्यू को इंक्रीमेंट कर दूँगा। Let me explain ये क्या कर दिया मैंने, ठीक है। देखो मैंने यहाँ पर क्या किया, मैंने वाइल के अंदर एक कंडीशन दी, ठीक है। मैंने कहा कि आई की वैल्यू को ज़ीरो कर दो, ठीक है। उसके बाद मैंने क्या किया, मैंने कहा वाइल यानी कि जब तक आई की वैल्यू तीन से छोटी है तब तक क्या करते रहो, प्रिंट करते रहो आई को, और हर आइटरेशन में आई की वैल्यू को मैं बढ़ा दे रहा हूँ। तो एक बार ज़ीरो प्रिंट हो जाएगा, फिर उसके बाद आई की वैल्यू वन हो जाएगी, फिर वन प्रिंट हो जाएगा, आई की वैल्यू टू हो जाएगी, फिर टू प्रिंट हो जाएगा, आई की वैल्यू थ्री हो जाएगी। लेकिन जैसे जैसे आई की वैल्यू बढ़ती रहेगी और ये लूप एग्जीक्यूट होता रहेगा, ये कंडीशन हर आइटरेशन में चेक होगी। अब मैं आप लोगों को समझाता हूँ ये कैसे काम करता है। आई की वैल्यू क्या है, ज़ीरो। सबसे पहले ये यहाँ पर आएगा लाइन नंबर फाइव में, बोलेगा क्या ये कंडीशन सेटिस्फाई भी हो रही है कि नहीं हो रही है, क्योंकि अगर नहीं हो रही है ना तो हम इसके अंदर का कुछ भी एग्जीक्यूट नहीं करना चाहेंगे। चलो ठीक है, एग्जीक्यूट होगा क्योंकि यहाँ पर ये जो कंडीशन है ये ट्रू है, zero is less than three is true. तो जवाब होगा इस बात का यस कि हाँ कंडीशन जो है ट्रू है। प्रिंट आई यानी कि प्रिंट ज़ीरो, ज़ीरो यहाँ प्रिंट हो जाएगा। फिर इसके बाद I is equal to I plus one यानी कि आई की वैल्यू वन हो जाएगी। ये दोबारा यहाँ पर जाएगा, क्या वन लेस देन थ्री होता है? हाँ होता है, तो ये वन को भी प्रिंट कर देगा। आई की वैल्यू अब टू हो जाएगी। क्या टू लेस देन थ्री होता है? हाँ होता है, ये टू प्रिंट कर देगा, आई की वैल्यू अब थ्री हो जाएगी। क्या थ्री लेस देन थ्री होता है? नहीं, नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि थ्री लेस देन थ्री नहीं होता है इसलिए आप यहाँ पर देखो आई की वैल्यू अब प्रिंट नहीं होगी, इसके अंदर का मसाला एग्जीक्यूट नहीं होगा और ये सीधे लूप के बाहर आ जाएगा। और मैं यहाँ पर लिख देता हूँ डन विद द लूप, ठीक है। अब मैं अगर मैं इसको ज़रा हटा देता हूँ पर फॉर लूप को, अगर मैं इसको रन करूँ तो ज़ीरो, वन और टू यहाँ पर चलेगा, ठीक है। लेकिन अगर मैं इसको i is less than equal to three कर दूँ, ये भी आप ध्यान रखना, three is less than equal to three is true, ठीक है। अगर three is less than equal to three की बात करें तो वो ट्रू होता है, क्योंकि लेस देन और इक्वल टू का मतलब ये होता है या तो कम हो या बराबर हो, ठीक है। तो थ्री की बात करें, अगर आई की I is equal to three की बात करें तो ये कंडीशन सेटिस्फाई होती है, three is less than equal to three. तो while three is less than equal to three print यहाँ पर हो जाएगा थ्री, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पर क्या होगा, ज़ीरो वन टू की जगह ज़ीरो वन टू थ्री प्रिंट होगा अगर मैंने यहाँ पर लेस देन इक्वल टू लगा दिया तो। आप देखो यहाँ पर ज़ीरो वन टू थ्री प्रिंट हो रहा है। तो इस तरह से वाइल लूप काम करता है। आइडियली हम वाइल लूप को नंबर्स के साथ ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते हैं, बल्कि कॉम्प्लेक्स कंडीशंस के साथ इस्तेमाल करते हैं, ठीक है। जैसे कि मैं आप लोग को बताऊंगा कि मान लो यूज़र ने एक इनपुट दिया, ठीक है, मान लो यूज़र ने एक इनपुट दिया, तो मैं यहाँ पर लिखूंगा इंट इनपुट। मैंने आप लोग को बताया था कि हम लोग int input enter the number कुछ इस तरह से ले सकते हैं यूज़र का इनपुट एज एन इंटीजर, ये इंपॉर्टेंट है, एज एन इंटीजर। मैं कहूँगा while i is less than equal to three, आप क्या करो, इनपुट लेते रहो यूज़र से। तो मैं इसको लूप के अंदर डाल दूंगा। मैं कहूँगा कि यार देखो यूज़र से इनपुट लेते रहो जब तक वो, मैं थोड़ा बड़ा कर लेता हूँ इस नंबर को, थर्टी एट से छोटा नंबर डालता रहे और उसको प्रिंट करते रहो, और यहाँ से मैं i is equal to i plus one हटा दूंगा। तो ये लूप क्या कर रहा है, ये कह रहा है कि भाई यूज़र से इनपुट लेते रहो, लेते रहो, लेते रहो, कब तक लेते रहो, तब तक लेते रहो जब तक आई की जो वैल्यू है वो लेस देन इक्वल टू थर्टी eight है। तो इस प्रोग्राम को आप लोग को चला के दिखाता हूँ। जैसे ही मैं इसको चला कर दिखाऊंगा, यहाँ पर ये कह रहा है इज़ नॉट डिफाइंड, ये कैसा मजाक है। ओके, तो मैं एक काम करता हूँ, आई की एक इनिशियल वैल्यू भी मुझे लेनी होगी यूज़र से, तो मैं वाइल लूप को जस्ट चलाने से पहले आई की वैल्यू ले लेता हूँ, ठीक है। आप देखो मैंने आई की वैल्यू ले ली यूज़र से, मैंने कहा भाई आई बता दो क्या है, तो सबसे पहले ये वाली लाइन चलेगी और मुझसे आई की वैल्यू पूछी जाएगी। मान लो मैंने एट बताया, अब क्योंकि eight less than equal to thirty eight है, ये मुझसे दोबारा पूछेगा और उसको प्रिंट कर देगा इस बार एट को। या फिर मान लो मैं नाइन करता हूँ तो नाइन को प्रिंट कर देगा, नाइन एंटर, तो देखो इसने नाइन को प्रिंट कर दिया और मुझसे दोबारा ये सवाल पूछा। फिर मान लो मैं थर्टी फोर लिखता हूँ, इसने मुझसे दोबारा ये सवाल पूछा। मान लो मैं थर्टी एट लिख देता हूँ, thirty eight is actually less than equal to thirty eight, तो ये लूप में चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, ये दो लाइन्स एग्जीक्यूट होती रहेंगी, होती रहेंगी, होती रहेंगी, कब तक होती रहेंगी, जब तक आई की value is less than equal to thirty eight. And the moment the value of i becomes greater than thirty eight, यानी कि ये कंडीशन सेटिस्फाई अगर नहीं हो रही है तो ये लूप के बाहर आ जाएगा, done with the loop print करके ये काम को ख़त्म कर देगा अपने, ठीक है। तो मैंने यहाँ पर अगर आई की वैल्यू को 98 कर दिया तो 98 प्रिंट हुआ, कंडीशन चेक हुई, कंडीशन फॉल्स थी, ये प्रिंट हुआ and the program is over.
आई होप कि ये चीज़ समझ में आई आप लोगों को। अब यहाँ पर देखो मैंने लिखा हुआ है as the name suggest while loop execute statements while the condition is true. जब तक कंडीशन ट्रू होगी वाइल लूप एग्जीक्यूट होता रहेगा। As soon as the condition becomes false the interpreter comes out of the loop. Interpreter मतलब Python जो कि एग्जीक्यूट कर रहा है। इंटरप्रेटर का क्या मतलब है? जो हमारे प्रोग्राम को एग्जीक्यूट कर रहा है, जो हमारे प्रोग्राम का कंट्रोल है। इंटरप्रेटर जब भी मैं कहता हूँ उसका ये मतलब होता है कि इंटरप्रेटर क्या करेगा, बाहर आ जाएगा, ठीक है, यानी कि जो कंट्रोल है वो बाहर आ जाएगा, और अगर ये कंडीशन ट्रू हुई तो ये घूमता रहेगा इस लूप में। इंटरप्रेटर कहूँ मैं, कंट्रोल कहूँ, या मतलब प्रोग्राम कंट्रोल कहूँ, एक ही बात है, ठीक है, आप समझ रहे हो मैं क्या कह रहा हूँ, ठीक है। अब ये प्रोग्राम है, ये आप लोग चला सकते हो। यहाँ पे मैंने एक बड़ा सिंपल सा एग्जाम्पल दिया है एक डिक्रीमेंटिंग लूप का, ठीक है। अब ये भी इंपॉर्टेंट है, मैं इसको ज़रा कमेंट आउट करूँ, ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये एक डिक्रीमेंटिंग लूप है, एक डिक्रीमेंटिंग वाइल लूप है। क्या हो रहा है, काउंट की वैल्यू पहले फाइव है और कंडीशन इस बार कह रही है कि काउंट ग्रेटर देन जीरो होना चाहिए। तो काउंट की वैल्यू को अगर मैं कम करता जाऊँ लूप में तो एक टाइम पर ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी, क्योंकि एक टाइम पर काउंट की वैल्यू जीरो हो जाएगी घटते घटते। तो ये है उल्टा लूप, उल्टा while loop, decrementing while loop. पहले पाँच प्रिंट होगा, फिर चार होगा, तीन दो एक। अगर इसका एग्जीक्यूशन आप लोगों को समझाऊं तो सुनो, काउंट की वैल्यू पहले फाइव थी, ये कंडीशन ट्रू थी क्योंकि पाँच बड़ा है जीरो से। प्रिंट काउंट करा, प्रिंट पाँच हो गया, फिर count is equal to count minus किया, काउंट की वैल्यू चार हो गई। दोबारा कंडीशन चेक होगी क्योंकि वाइल लूप के अंदर है, क्या चार ग्रेटर देन जीरो है? यस यार, चार प्रिंट होगा, दोबारा से वैल्यू तीन हो जाएगी इस लाइन की वजह से, फिर तीन चेक होगा, तीन प्रिंट हो जाएगा, फिर दो प्रिंट हो जाएगा, फिर वन प्रिंट हो जाएगा, सो ऑन। एक टाइम पर वैल्यू जीरो हो जाएगी काउंट की। क्या zero is greater than zero? No, absolutely not. तो ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी and the program will exit out of the loop, ठीक है। आई होप कि ये चीज़ समझ में आ गई सब लोगों को। Here the count variable is set to five, यही चीज़ मैंने समझाई हुई है यहाँ पर। Which decrements after each iteration. Iteration का मतलब जितनी बार लूप में घुसता जा रहा है वो एक आइट्रेशन होती जा रही है। एक बार लूप में गया, कंडीशन चेक हो गई, लूप में गया, एक आइट्रेशन, दोबारा से कंडीशन चेक हो गई, लूप में गया, दूसरी आइट्रेशन, ठीक है। आइट्रेशन का ये मतलब होता है। Depending upon the while loop condition we need to either increment और डिक्रीमेंट द काउंटर वेरिएबल, ठीक है। अब हमें अपने प्रोग्राम के हिसाब से घटाना या बढ़ाना पड़ सकता है। वाइल लूप में अगर हमने गलती कर दी ना, जैसे मान लो मैंने गलती करके इसको count is equal to count plus one कर दिया, ये एक इनफाइनाइट लूप बन जाएगा। आपको दिखाऊं मैं, ये देखो ये एक इनफाइनाइट लूप बन गया है और ये प्रिंट करता रहेगा वैल्यू को, समझ रहे हो आप लोग। यानी कि पहले पाँच करेगा, फिर छः करेगा, सात करेगा, आठ करेगा, नौ करेगा, दस करेगा, करता जाएगा, करता जाएगा, करता ही जाएगा। आप देख रहे हो इसको जब तक मैं कैंसिल नहीं मार दूँ ना तब तक ये नहीं रुकेगा। देख रहे हो आप लोग, मुझे इसको अब कैंसिल मारना पड़ रहा है और मैं इसको डिलीट करूँगा तब जाके कैंसिल होगा। और ये मैंने इसमें जो है, अरे ये क्या हो रहा है भाई, मैंने इसको इनफाइनाइट वाइल लूप चला दिया, अब मैं इसको कैंसिल कैसे करूँ? आई थिंक मैं इस कंसोल को क्लोज करके कर सकता हूँ ये काम। ओ गॉड, मैं स्टॉप कर सकता हूँ प्रोग्राम को। ओके, यहाँ पर ऊपर स्टॉप का ऑप्शन था एक।
स्टॉप हुआ नहीं, ऐसा क्यों हुआ यार, स्टॉप हो जाओ भाई। हाँ ठीक है, हो गया स्टॉप प्रोग्राम मेरा। ओह, मैंने इसको चलाया दोबारा, अरे मैंने दोबारा चला दिया, इसको मैं ठीक कर देता हूँ यार, इसको ठीक कर देता हूँ, स्टॉप कर देता हूँ। सॉरी Repl वालों, मैं आपकी इतनी ज़्यादा कंप्यूट ले रहा हूँ। <laughs> इनफाइनाइट लूप चला जाएगा। एक बार मैं आपको एक वाक़या बताता हूँ, क्या हुआ था कि मेरे लैपटॉप पे ना बहुत सारे चींटियाँ आ गई थी, कॉलेज टाइम की बात है, लैपटॉप के अंदर बहुत सारी चींटियाँ आ गई थी। मैंने क्या किया था, एक इनफाइनाइट वाइल लूप चला दिया था। मैं Java programming लैंग्वेज में था, लेकिन बात वही थी, और मेरे जो लैपटॉप के पंख हैं वो इतनी तेज़ से घूमने लग गए, ऐसा लग रहा था उड़ जाएगा ड्रोन बन के अभी के अभी, और चींटियाँ भी भाग गई, काम मेरा हो गया, ठीक है। तो वाइल लूप जो है आपको कभी-कभी और चीज़ों में भी काम लग सकता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर मैं रन करूँ इसको, तो इस बार ये पाँच चार तीन दो एक जो है प्रिंट कर देगा, बिल्कुल ठीक ठीक। अब वाइल लूप के साथ एल्स का भी इस्तेमाल किया जा सकता है, और एल्स का इस्तेमाल कुछ इस तरह से करते हैं कि यार अगर वाइल लूप के अंदर नहीं गया ना वो, तब एल्स के अंदर जाएगा। अब मैं यहाँ पर लिखूंगा print I am inside else, ठीक है। काउंट की वैल्यू पाँच है, मैं आपको बताता हूँ ये कैसे काम करता है। ये चलेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, चलता रहेगा, एंड फाइनली जब ये कंडीशन फॉल्स हो जाएगी तब ये I am inside else को प्रिंट कर देगा। तो बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। आप यहाँ पर देखो एल्स कैसे यूज़ करना है वाइल लूप के साथ। You can even use the else statement with the while loop. Essentially, what the else statement does is that as soon as the while loop condition becomes false, the interpreter comes out of the while loop and the else statement is executed. ठीक है, जैसे ही ये while loop से बाहर आएगा, else जो है वो execute हो जाएगी। ठीक है, I hope कि समझ में आया आप लोगों को ये कि भाई जब भी ये कंडीशन, मतलब जब भी वो while loop के अंदर नहीं जा पाया कंडीशन गलत होने की वजह से, वो else को एग्जीक्यूट करेगा। सिंपल सी बात है। ठीक है, अब अगर मैं यहाँ पर इसको count is equal to minus five कर दूँ तो क्या एल्स एग्जीक्यूट होगा? आप नीचे मुझे कमेंट में बताओ, होगा कि नहीं होगा, आपको बताना है। I hope कि आप सभी ने गेस कर लिया होगा कि होगा। ठीक है, अब यहाँ पर आप लोग देखो I am inside else print हो जाएगा। ठीक है, तो ये बहुत ही सिंपल सी चीज़ है। अब एक और चीज़ आप लोग को बताना चाहता हूँ, वो क्या है बताता हूँ। हमारे पास और प्रोग्रामिंग लैंग्वेजेस के अंदर do while loop होता है, Python में नहीं होता है, बता दूं आपको पहले ही। Do while loop में क्या होता है कि वो कम से कम एक बार एग्जीक्यूट करता ही करता है लूप को। Do while loop कुछ इस तरह के केसेस के लिए बना होता है जो कि हमने यहाँ पर सबसे पहले डिस्कस किया था, ये जो मैंने अभी अनकमेंट किया, मैं नीचे वाला कमेंट कर देता हूँ। हमने क्या किया, वाइल लूप के बाहर एक बार इसको चला दिया। ठीक है, अब मैं यहाँ पर प्रिंट आई भी अगर लिख दूँ तो ये बिल्कुल ठीक ठीक वाला do while loop बन जाएगा। Do while loop क्या करता है कि पहले एक बार चला देता है जो लूप का कॉन्टेंट है, जैसे कि इस वाइल लूप का कॉन्टेंट ये है, do while loop इसको चला देता है सबसे पहले एक बार, irrespective of whether condition is true और नॉट. ठीक है, irrespective of whether the condition is true और नॉट चला देता है। अब होगा क्या अगर do while loop यहाँ पर होता, यही do while loop होता है, तो कुछ do while loop का सिंटेक्स आपको बताता हूँ। ये Python में काम नहीं करता है, आपको बता दूँ, C में होता है, Java में होता है, C++ में होता है, बट आपको पता होना चाहिए do while loop किस तरह से काम करता है। तो अगर मैं C लैंग्वेज की बात करूँ, अब, अब मैं यहाँ पर आपको C लैंग्वेज नहीं पढ़ा रहा हूँ, ठीक है, आप ये मत सोचना कि मैं आपको C लैंग्वेज पढ़ा रहा हूँ। यहाँ पर, यहाँ पर कंडीशन होती है और यहाँ पर कॉन्टेंट होता है। तो जो लूप बॉडी होती है, इनफैक्ट मुझे कंटेंट नहीं, मुझे लूप बॉडी यहाँ पर लिखनी चाहिए। तो क्या होता है कि सबसे पहले ये चीज़ एग्जीक्यूट होती ही होती है, फिर अगर कंडीशन ट्रू हुई तो एग्जीक्यूट होती है। सिंपल सी चीज़ है, ये do while loop है। तो कभी कभी Python में क्वेश्चन आता है कि emulate do while loop in Python, ठीक है। तो ये चीज़ आती है, बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाला क्वेश्चन है, इसलिए बता रहा हूँ आपको do while loop क्या होता है। अब अगर आप लोग ये कहते हो कि यार मैं तो सिर्फ Python सीख रहा हूँ, मुझे तो कोई मतलब ही नहीं है do while loop क्या होता है Python में, तो ऐसा नहीं है, ऐसा मत सोचो, क्योंकि do while loop आपको अगर पता नहीं होगा ना कि क्या होता है तो कैसे एमुलेट करोगे उसको। तो do while loop simple सा वाइल लूप है जो कि कम से कम एक बार एग्जीक्यूट होता ही होता है, respective of whether condition is true और नॉट, ठीक है। एक बार एग्जीक्यूट होगा, फिर कंडीशन चेक होगी तब एग्जीक्यूट होगा, कंडीशन ट्रू होगी दोबारा एग्जीक्यूट होगा, फॉल्स होगी बाहर आ जाएगा। तो ये है do while loop. अब मैं आपको एक बात और बताता हूँ, अगले वीडियो में मैं आप लोग को ब्रेक एंड कंटिन्यू स्टेटमेंट के बारे में बताऊंगा। इन द मीन टाइम आप क्या करना कि इसको खुद फिगर आउट करने की कोशिश करना। अब आप लोग कहोगे यार मैं खुद फिगर आउट क्यों करूँ, यार देखो जब आप चीज़ें फिगर आउट करोगे ना खुद से तो और उसके बाद समझ में आएंगी तो एक अलग ही फीलिंग होगी आपकी, ठीक है। इस बात को याद रखना मेरी। मैं अगले वीडियो में आपको ब्रेक एंड कंटिन्यू स्टेटमेंट के बारे में बताऊंगा, एंड इट्स योर ड्यूटी कि आप वापस आएँ इस Repl पे, डे 18 की Repl पे, और do while loop का जो एमुलेशन है वो खुद से ट्राई करें, ठीक है। एमुलेशन का क्या मतलब है कि आपने सिंपली क्या करना है कि do while loop को एमुलेट करना है, ठीक है। अब ये एक तरीका है do while loop को एमुलेट करने का। मैंने दो बार बॉडी लिख दी, अगर मान लो बॉडी 2000 लाइंस की होती तो हमारा कोड 4000 लाइंस का हो जाता, क्योंकि एक बार आप बाहर लिखते एक बार अंदर लिखते, वो आइडियल नहीं है, ठीक है। इसलिए एक बेहतर तरीका है जो कि आप लोग अपनाओगे। एक बार अगला वीडियो देखो, डे 19 वाला वीडियो देखो, उसके बाद आप लोग कोशिश करना कि आप लोग do while loop को एमुलेट करो, ठीक है। I hope कि सबको समझ में आया वाइल लूप क्या होता है, सबको समझ में आई ये चीज़। अगर आप लोगों ने अभी तक Playlist एक्सेस नहीं करी है Python की तो इसको ज़रूर एक्सेस कर लेना। अ, अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.